हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं इंग्लिश का एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो बच्चों को अक्सर कंफ्यूज कर देता है, और वो है लाइक और एज के बीच का डिफरेंस। जैसा कि आप हेडिंग देख पा रहे हैं, difference between like and as, यानी कि हम लोग लाइक का प्रयोग कब करते हैं और एज का प्रयोग कब करते हैं। आज के बाद इसमें कंफ्यूजन नहीं रहेगी दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं लाइक और एज में सबसे पहले इसका मतलब क्या होता है। तो आपको बताऊं दोस्तों, चाहे वो लाइक लिखा हो और चाहे वो एज लिखा हो, प्यारे दोस्तों लाइक और एज दोनों का मतलब होता है के समान या के जैसा। लेकिन मैं सबसे पहले अंतर की बात करूं, डिफरेंस नंबर वन, लाइक जो है एज अ प्रीपोजिशन काम करता है, जबकि हमारा एज एज अ कंजंक्शन काम करता है। यानी कि दोस्तों के जैसा के अर्थ में, के समान के अर्थ में अगर आपको प्रीपोजिशन चाहिए तो आप लोग किसका प्रयोग करेंगे, लाइक का। लेकिन दोस्तों आपको कंजंक्शन चाहिए तो आपका प्रयोग करेंगे एज का। अब आप कहोगे सर मैं कैसे समझूं कि आखिर मुझे प्रीपोजिशन चाहिए कि कंजंक्शन चाहिए। सबसे पहले मैं बात करता हूं लाइक का। लाइक एक प्रीपोजिशन के रूप में काम करता है, यानी कि अगर आपको यूज्ड बिफोर यानी नाउन के पहले लिखना हो, प्रोनाउन के पहले लिखना हो या जीरंड के पहले लिखना हो दोस्तों, तो नाउन, प्रोनाउन या जीरंड के पहले यूज करने के लिए हम लोग लाइक का प्रयोग करते हैं। जैसे he is like my brother, वह मेरे भाई जैसा है। अब यहां माय ब्रदर एक नाउन है प्यारे दोस्तों, और उसके समान के जैसा के अर्थ में हमने किसका प्रयोग किया, लाइक माय ब्रदर। कभी एज माय ब्रदर का प्रयोग नहीं करोगे, आप लिखोगे he is like my brother, she is like my sister, वह मेरे बहन के जैसी है। दूसरा दोस्तों, स्विमिंग इज लाइक रनिंग। अब यहां पर रनिंग क्या है, जीरंड है, और जीरंड के पहले अगर हमें लगाना था तो हमने किसका प्रयोग कर लिया दोस्तों, लाइक का प्रयोग कर लिया। और मैं आपको बताऊं, यहां पर कह रहा my father looks like me, मेरे पिताजी मेरी तरह दिखते हैं। और यहां पर दोस्तों मी क्या है, मी एक प्रोनाउन है, और प्रोनाउन के पहले के जैसा के अर्थ में लगाना था तो हमने लाइक का प्रयोग किया। तो आपसे कोई पूछे तो आप बताओगे क्या कि भैया लाइक का मतलब के जैसा होता है, के समान होता है, लेकिन जब हमें किसी नाउन के पहले लिखना होगा, प्रोनाउन के पहले लिखना होगा या प्यारे दोस्तों जीरंड के पहले लिखना होगा, तो वहां पर हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, लाइक का। अब मैं दूसरी बात आप लोगों से करता हूं और वो है एज। मैं आपको बताऊं दोस्तों, एज कंजंक्शन के रूप में प्रयोग होता है। आपको सर मैं कैसे समझूं कि एज कंजंक्शन है, तो दोस्तों मैं आपको एक लाइन में एकदम सिंपल वे में आपको बताता हूं कि अगर कहीं पर सब्जेक्ट प्लस वर्ब लिखा हो और सब्जेक्ट प्लस वर्ब के ठीक पहले लिखना हो, तो क्योंकि आपको पता है कि एक क्लॉज को जोड़ने के लिए, एक सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम लाइक का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि लाइक एक प्रीपोजिशन है और वहां पर हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, आज का। यानी कि किसी कंजंक्शन, सॉरी, किसी क्लॉज के पहले कंजंक्शन के रूप में लिखना होगा तो वहां पर हम एज का प्रयोग करेंगे। जैसे Shyam asked me to write, Shyam ने मुझसे लिखने के लिए कहा, लेकिन कैसे लिखने के लिए कहा, एज ही हैड रिटन, जैसा कि उसने लिखा हुआ था। तो दोस्तों यहां पर देखोगे ही हैड रिटन जो लिखा है ये पूरी की पूरी एक क्लॉज है, और एक क्लॉज के पहले अगर हमें जैसा के समान का अर्थ देना है तो यहां पर मैं किसका प्रयोग करूंगा, एज का।
ये तो हो गया डिफरेंस नंबर वन। आपसे कोई पूछे कि लाइक और एज के बीच में क्या डिफरेंस होता है, तो आप कहोगे लाइक एक प्रीपोजिशन है, ये किसी नाउन के पहले आएगा, प्रोनाउन के पहले आएगा, जीरन के पहले आएगा। लेकिन दोस्तों एज एक कंजंक्शन है जिसका प्रयोग किसी सेंटेंस या क्लॉज के पहले करेंगे। मैं दूसरे डिफरेंस की बात करता हूं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरा डिफरेंस ये रहा प्यारे दोस्तों, डिफरेंस नंबर टू, यहां पर भी के समान होता है और यहां के रूप में होता है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जैसे हमने कहा Ram worked like a teacher, और यहां पर हमने कहा Ram worked as a teacher. अब Ram worked like a teacher और एज अ टीचर में क्या अंतर होता है दोस्तों? यहां पर Ram worked like a teacher का मतलब Ram was not a teacher by profession. Ram teacher के जैसे काम तो करता है, लेकिन प्रोफेसर से, प्रोफेशन से राम जो है वो टीचर नहीं है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर मैं कहूं कि he works like a teacher, वह टीचर के जैसे काम करता है, इसका मतलब मैं कहना चाहता हूं कि बाय प्रोफेशन वो टीचर नहीं है। लेकिन अगर प्यारे दोस्तों मैं दूसरी तरफ आता हूं और मैं कहता हूं कि Ram worked as a teacher, इसका मतलब Ram was a teacher by profession. अगर कोई व्यक्ति प्रोफेशन से टीचर है तो आप कहोगे कि he works as a teacher, और अगर वो टीचर नहीं है बल्कि टीचर के जैसा काम करता है प्यारे दोस्तों, तो आप कहोगे he works as a teacher. तो प्यारे दोस्तों आई होप आप लोगों को लाइक और एज के बीच का ये डिफरेंस समझ आया होगा। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक का बटन दबाइएगा और कमेंट करके बताइएगा आप लोग किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, मैं जरूर बनाऊंगा। Thank you very much.